नमस्कार दोस्तों, welcome to our one day exam class. देखिए जल्द ही आपके रेलवे में NTPC GROUP D 2019 की एग्जाम लगने वाले हैं, जिसे देखते हुए आपको लगातार हम पिछले सालों के हल प्रश्न करा रहे हैं। साथ साथ शाम को चार बजे आपको 50-50 महत्वपूर्ण सामान्य अध्ययन प्रश्नों की सीरीज चला रहे हैं। उस सीरीज का देखिए छप्पन नंबर पार्ट है, इसके पहले आपको पचपन पार्ट कराया जा चुके हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, ऊपर आई बटन मिल जाएगी, आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहां से आपको देखने को मिल जाएगी। आज हम आपको RRB NTPC ग्रेजुएट लेवल का जीएस और जीके के पूरे पचास प्रश्न कराने वाले हैं। आप लोग प्रयास कीजिए इन 50 प्रश्नों में आप लोग कितने पे सही कर पाते हैं। देखिए बहुत से मित्र मेरे चैनल के माध्यम से नए आते हैं जिन्हें वीडियो की इन्फॉर्मेशन और अपडेट नहीं मिल पाती, क्या कीजिए, यहाँ पर आपको लाल रंग की सब्सक्राइब बटन दिख रही होगी, इसको दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा। बगल में लगी नोटिफिकेशन बेल को दबाइएगा ताकि पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। चलिए आज के पहले प्रश्न की हम लोग शुरुआत करते हैं। ये देखिए हमारी 50 प्रश्नों की सीरीज है। वीडियो के लास्ट में आप लोग अपना स्कोर कार्ड जरूर बताइएगा, इन 50 प्रश्न में आप कितने पे सही कर पाए। पहला प्रश्न है, कौन सा देश क्षेत्रफल के अनुसार सबसे छोटा है? इन चार ऑप्शन में चूज करना आपको, ब्राजील, भारत, कनाडा, रूस। हम आपको दो से तीन सेकंड का समय देंगे ताकि आप थोड़ा सोच सकेंगे। इसका सही ऑप्शन आपका भारत है। भारत इन सभी देशों में सबसे छोटा है क्षेत्रफल के आकार में। भारत का नंबर आता है, पूरे विश्व की बात करेंगे तो सातवें नंबर पर भारत आता है क्षेत्रफल के मामले में। पहले नंबर पर आपका रूस है, दूसरे नंबर पर कनाडा है, तीसरे नंबर पर आपका चीन है, चौथे नंबर पर यूएसए मतलब अमेरिका है। इसके बाद पांचवें नंबर पर आपका ब्राजील है और छठवें नंबर पर आपका ऑस्ट्रेलिया है, सातवें नंबर पर हमारा भारत आता है। इसके बाद भारत के बाद एक आपका अर्जेंटीना याद रखिएगा। आठ नंबर तक आप लोग क्रम याद रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। इसका सही ऑप्शन है बी ऑप्शन। दूसरा प्रश्न है, लाल मिट्टी पर खेती करना कठिन है क्योंकि, बताइए क्या कारण है कि लाल मिट्टी पर खेती नहीं की जा सकती, मतलब कठिन है। मोटे अनाज ज्यादातर पैदा किए जाते हैं लाल मिट्टियों पर। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप लोग सोच के बताइए, हम आपको फिर आंसर बताते हैं। आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो का लाइक अवश्य कर दीजिएगा एक बार। इसका सही ऑप्शन है, इसकी जल धारण की क्षमता जो होती है वो कम होती है, इसीलिए लाल मिट्टी पर जो खेत कर, आपका खेती करना कठिन है। खेती तो वैसे होती है लेकिन कठिन है खेती कार्य करना, ये आपके जो है मोटे अनाजों के लिए जानी जाती है खेती। ए ऑप्शन सही है। तीसरा प्रश्न है, मानव शरीर में प्रोस्टेट एक क्या है, क्या है बताइए। चार ऑप्शन दिए गए हैं, संयोजी ऊतक है, ग्रंथि है, झिल्ली है या फिर आपकी मांसपेशी है। प्रोस्टेट क्या है? इसका सही ऑप्शन आपका ग्रंथि है। ये हमारा जो वृषण होता है ना, टेस्टिस, उसमें पाया जाता है आपका प्रोस्टेट, ये मनुष्य के वृषण में पाया जाता है, तो ये आपकी ग्रंथि के रूप में कार्य करती है। इसका सही ऑप्शन आपका बी ऑप्शन है। चौथा प्रश्न है, देखिए आपसे पूछा जा रहा है कितने मिलीमीटर से 10 किलोमीटर बनते हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। एक छोटा सा मैथ का सवाल है, इसकी बारे में हम लोग इसलिए चर्चा कर रहे हैं कि पिछले वीडियो मैंने आपसे पूछा था तो काफी लोग गलत आंसर इसमें आए थे। आप लोग लगाने का प्रयास कीजिए, आज हम आपको सही सही इसका आंसर बता देते हैं। चलिए इसका सही आंसर आप लोग इधर से निकालिएगा। पहले देखिए 10 यहाँ से लिख लीजिए, 10 किलोमीटर को चेंज कर लीजिए मीटर में, तो किलोमीटर को 3 कर लीजिएगा, इस प्रकार से पावर बन जाएगी। और एक मीटर में 10 की पावर 3 मिल आपके मिलीलीटर मिलीमीटर होते हैं, तो 3 और 3 6 1 7, मतलब कि 10 की पावर 7 पावर इसका सही आंसर होगा। तो ये हमारा सिंपल सा मेथड था, उम्मीद करते हैं काफी लोग इसको सही करने का प्रयास किए होंगे।
पाँच नंबर प्रश्न है, आपसे पूछा जा रहा है कौन सा इस समूह से संबंधित नहीं है? Maestro, Visa, Master, credit card. बताइए कौन आपको ये समूह से संबंधित नहीं लग रहा है? आप लोग के ढेर सारे कमेंट आए थे कि आपको RRB NTPC का पिछले साल का पेपर चाहिए। वैसे देखिए इन सब पेपर को मैं एक बार आपको करा चुका हूं, तो जो मेरे पुराने मेरे साथ जो जितने लोग जुड़े होंगे उनका ये रिवीजन हो रहा होगा। तो काफ़ी ढेर सारे प्रश्न इसमें आपको रिपीटेड क्वेश्चन मिल सकते हैं। लेकिन क्या करें, आप लोग के कमेंट बहुत ढेर सारे आते हैं कि NTPC कराइए, GROUP D का, तो हम सारे को सारे साथ में लेकर चल रहे हैं। इसका सही ऑप्शन आपका है क्रेडिट कार्ड है, क्योंकि यहाँ पर आप समूह देखेंगे ना, मेस्ट्रो, वीजा, मास्टर, ये सभी आपके क्रेडिट कार्ड के प्रकार हैं। तो ये क्रेडिट कार्ड तो उससे संबंधित है नहीं है, तो इसका सही ऑप्शन आपका है डी ऑप्शन। छठवां प्रश्न है, आपसे पूछा जा रहा है भारत में निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारी का चुनाव अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर किया जाता है? चलिए बताने का प्रयास कीजिए, कौन से अधिकारी का चुनाव प्रतिनिधित्व अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर किया जाता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, राज्यपाल या फिर लोकसभा अध्यक्ष। तो इसका सही ऑप्शन आपका है बी ऑप्शन, मतलब कि राष्ट्रपति। आपने देखा होगा राष्ट्रपति के चुनाव में जितने भी व्यक्ति खड़े होते हैं, मान लीजिए तीन व्यक्ति खड़े हैं, तो ए बी सी, आप किसी एक को वोट नहीं देंगे, आप तीनों को वोट देते हैं, आपको प्रेफरेंस देनी होती है। मान लीजिए आप चाह रहे हैं कि ए बने हमारा राष्ट्रपति, तो आप ए के ए पर आप लोग करेंगे, वो प्रेफरेंस देंगे पहली, दूसरे को प्रेफरेंस इस प्रकार से देंगे, तीसरे को प्रेफरेंस इस प्रकार से देंगे। प्रेफरेंस देनी है कि आप पहले वाले को ज़्यादा चाहते हैं, अगर ये नहीं बनता तो हम दूसरे को चाहते हैं, इस प्रकार से आपको प्रेफरेंस देनी होती है। आप तीनों को वोट कर सकते हैं वहां पर जाकर के, एक को वोट नहीं कर सकते हैं, मतलब कि तीनों करेंगे आप। तो ये आपकी अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के आपके अंतर्गत आता है। सातवां प्रश्न है, क्रिकेटर विराट कोहली को वर्ष कितने में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? बताइए, अर्जुन पुरस्कार विराट कोहली को कब मिला है? 11, 12, 13, 14। बताने का प्रयास कीजिए आप लोग। पुराना क्वेश्चन है, काफी कम लोगों को आएगा। सही ऑप्शन इसका है 2013 में विराट कोहली को अर्जुन पुरस्कार मिला था। और 2018 में क्या मिल गया? खेल का सबसे बड़ा पुरस्कार मिला है किसको? विराट कोहली और मीराबाई चानू को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है 2018 का। तो ये भी याद रखिएगा। वैसे देखिए एक अर्जुन पुरस्कार पूछ लिया है, 2016 का ये पेपर है आपका, और 2013 से तक पूछ लिया है, तो कुछ भी पूछ सकता है रेलवे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आठवां प्रश्न है, आपसे पूछा जा रहा है भ्रूण के मस्तिष्क को नुकसान पहुंचाने वाला जीका वायरस किसके द्वारा वहन किया गया था? बताइए, मच्छर, जल, वायु, भोजन। मतलब बताइए जीका वायरस कैसे फैला था? भ्रूण के मस्तिष्क को नुकसान पहुंचाता था जीका वायरस, तो ये मच्छर के द्वारा फैला था। मच्छर के द्वारा आपका जीका वायरस वहन किया गया था। ए ऑप्शन इसका सही है। नौवां नंबर क्वेश्चन है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? बताइए किसके द्वारा की गई थी? हिंदुस्तान सोशलिस्ट Republican Association. काफी चर्चित सवाल, बार बार आने वाला सवाल है। इसके सही ऑप्शन है भगत सिंह ने की थी, क्योंकि भगत सिंह का नाम काफी कम जगहों पर आता है। लोग बड़ी बड़ी मतलब पार्टियों के नाम है, आप देखते होंगे कि बड़ी बड़ी आपकी मोतीलाल नेहरू ने बनाई, तो ये भगत सिंह का है, इसलिए काफी पूछा जाता है। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन, इसको आज ही आप लोग याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दसवां प्रश्न है, एक शाफ्ट की आवर्तन गति को निर्धारित करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? बताइए। स्पीडोमीटर, ट्रैकोमीटर, एनीमोमीटर, क्रोनोमीटर, किसका उपयोग किया जाता है शाफ्ट की आवर्त गति को निर्धारित करने के लिए? इसका सही ऑप्शन है ट्रैकोमीटर किया जाता है। याद रखिएगा, वायु वायु यानों की गति को और जल यानों की गति को निर्धारित करने का काम किसका होता है? ट्रैकोमीटर का होता है, जो कि आपसे पूछा गया है। बी ऑप्शन इसका सही है। ग्यारह नंबर प्रश्न है, कौन से साल बांग्लादेश एक स्वतंत्र संसदीय लोकतंत्र बना था? किस साल बना था बताइए। चार ऑप्शन आपके पास हैं, इकहत्तर, बहत्तर, बहत्तर, बहत्तर है। तो याद रखिएगा दिसंबर, जनवरी, मार्च, फरवरी है। तो प्रयास कीजिए करने का, आप लोग काफ़ी कठिन बना दिया इसको आप लोग के लिए, इसको सवाल को। इसका सही ऑप्शन हमारा बी ऑप्शन सही है, जनवरी 1972 में बांग्लादेश का स्वतंत्र संसदीय लोकतंत्र बना था। आपको मालूम है कि बांग्लादेश जो हमारा है 1971 में आज़ाद हुआ था, तो उसी के बाद आपका एक साल बाद ही आपका जनवरी 1972 में उसका लोकतंत्र आपका स्थापित हो गया था। बारह नंबर प्रश्न है, कथन आपको सही चुनना है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, सही का आपको बताइए कौन आपको सही लग रहा है। चार ऑप्शन है, आराम से इनको देखिए, हम आपको दो से तीन सेकंड का समय दे रहे हैं। आप लोग इन चारों कथनों को पढ़ करके सही कथन की आप बता सकते हैं। तो जल्दी जल्दी पढ़ने का प्रयास कीजिए और जो आपको सही लग रहा है उसको करने का प्रयास कीजिए। चलिए हम आपको बताना स्टार्ट करते हैं। देखिए चारों कथन को आप पढ़ेंगे तो ग्लोबल वार्मिंग के कारण जो होता है ना, समुद्र का जल स्तर क्या होता है, बढ़ता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन सही है आपका, बी ऑप्शन सही है। ग्लोबल वार्मिंग से पूरे वर्ष ग्लेशियर में बनने वाली बर्फ जो हमारी है वो कम हो जाएगी, क्योंकि आपका समुद्र का स्तर जब बढ़ेगा तो बर्फ जो हमारी कम होती है। इसका अर्थ क्या है, बर्फ हमारी जो है जल का स्तर हमेशा बढ़ेगा, तो यहाँ पर देखिए कम लिखा गया, इसीलिए गलत हो गया। अगर जल का स्तर यहाँ पर ज़्यादा हो जाता तो ये भी सही हो जाता। बर्फ पिघलेगी तो जल का स्तर आपका बढ़ेगा। आपको मालूम है अभी चर्चा में ये आ रहा है कि इंडोनेशिया जो आपका द्वीप है, इंडोनेशिया की जो राजधानी हमारी इस समय जाकर्ता है वो डूब रही है, आपने सुना होगा। तो इसी कारण से है क्योंकि आपका जो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है उसके कारण बहुत से द्वीप जो आपके 2050 तक इंडोनेशिया के डूब जाएंगे। मालदीव बहुत खतरे में है, काफ़ी द्वीप आपके खतरे में आ गए हैं ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। तेरह नंबर प्रश्न है, विपिन चंद्र पाल सहित तीन लोकप्रिय स्वतंत्रता सेनानी लाल बाल पाल के रूप में जाने जाते थे। अन्य दो नाम आपको बताने हैं। देखिए पाल से हो गए हैं विपिन चंद्र पाल, अब लाल बाल आपको बताने हैं। लाल बाल के नाम से कौन जाने जाते थे? तो लाल से आपका लाला लाजपत राय हो जाएंगे और बाल से आपका बाल गंगाधर तिलक हो जाएंगे। तो बी ऑप्शन इसका सही है, देख कर ही आपको पता चल जाएगा वहां पर, तो बी ऑप्शन सही है।
चौदह नंबर प्रश्न है, ग्रैंड स्लैम का मतलब एक कैलेंडर वर्ष में कुछ प्रमुख टेनिस टूर्नामेंट जीतना है। इन टूर्नामेंट का नाम बताइए। आपको मालूम है ना, ग्रैंड स्लैम आपके पूरे वर्ष चलते हैं, तो टोटल कितने ग्रैंड स्लैम होते हैं? चलिए चार ग्रैंड स्लैम होते हैं। चलिए मैंने आपको बता दिया, उन चार ग्रैंड स्लैमों का आपको नाम पहचानना है। तो ध्यान रखिएगा, ओलंपिक तो दूसरा है आपका, ओलंपिक तो अलग खेल है। तो यहाँ पर आप बी ऑप्शन देख रहे हैं ना, Australia Open, French Open, US Open और विंबलडन। आप क्रम भी याद रख लीजिए, क्रम भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। पहले नंबर पे आपका शुरुआत में जो आपके साल की शुरुआत होती है आपके ऑस्ट्रेलिया ओपन से होती है। दूसरे नंबर पे आपका फ्रेंच ओपन आता है, याद रखिएगा हो चुका है फ्रेंच ओपन। अब जो आपका चालू होने वाला है, चालू है इस समय विंबलडन आपका चालू है, यूएस ओपन आपका है साल के लास्ट में होता है। तो ये क्रम भी आप लोग याद रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। इसका बी ऑप्शन सही है। पंद्रह नंबर प्रश्न है, भारतीय मूल की कल्पना चावला अंतरिक्ष यान से कहाँ गई थी? कोलंबिया, चैलेंजर, अटलांटिस, एवेंडर। मतलब अंतरिक्ष अंतरिक्ष में जो यान से गई थी उस यान का आपसे नाम पूछा जा रहा है। बताइए, कल्पना चावला हमारी आपकी भारतीय मूल की थी, तो अमेरिका से ये गई थी, तो आपका यान का नाम पूछा जा रहा है, अंतरिक्ष में किस यान से गई थी। इसका सही ऑप्शन है कोलंबिया आपका यान का नाम था। याद कर लीजिएगा, इन प्रश्नों को हमने आपको एक बार आपसे चर्चा कर चुके हैं। जितने पुराने लोग होंगे वो लोग ज़्यादा करने का प्रयास कीजिएगा। नए मित्र हमारे हैं वो सारा का सारा रिवीजन करिएगा, फिर से आप लोग एक बार एक बार वीडियो को और देखिएगा, तब आपको सारे प्रश्न याद हो जाएंगे। सोलह नंबर प्रश्न है, गैलन सामान्यतः किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? बताइए, हम लोग गैलन का इस्तेमाल करते हैं ना, गैलन, तो गैलन किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? गति के लिए, कंटेनर के लिए, आयतन के माप के रूप में, कंटेनरों को बैरल के संदर्भ में व्यक्त करने के लिए। गैलन हम लोग किस लिए प्रयोग करते हैं? तो सही ऑप्शन इसका है आयतन की माप के रूप में हम लोग गैलन का प्रयोग करते हैं। तो बी सी ऑप्शन सही है इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चल। सत्रह नंबर है, ब्लीचिंग पाउडर का सर्वाधिक सक्रिय घटक कौन सा है? ब्लीचिंग पाउडर बताइए क्या है इसका सक्रिय घटक? तो सबसे पहले आपको फार्मूला मालूम चाहिए, ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है, C A O C L two होता है, ये फार्मूला होता है। तो ये कैल्शियम हाइपोक्लोराइट, ये इसका जो है सबसे सक्रिय घटक है, ये देख सकते हैं यही आपका होता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइट, ये पूरा आपका है ब्लीचिंग पाउडर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसका सही ऑप्शन आप लोग देख लीजिए, नीचे बी ऑप्शन दिया गया है। अठारह नंबर प्रश्न है, हीराकुंड जलाशय किस नदी पर बना गया? बताइए, हीराकुंड बांध भी पूछ सकता है आपसे, तो किस नदी पर है हीराकुंड? तो आपका महानदी पर है। महानदी आपकी कहाँ पर पड़ती है? उड़ीसा में पड़ती है। आपकी हीराकुंड जो बांध है वो आपकी महानदी उड़ीसा के पास आपका पड़ता है। सी ऑप्शन सही है इसका।
उन्नीस नंबर प्रश्न है, जब कोई व्यक्ति केवल नज़दीक होने वाली वस्तुओं को देख पाए तो इस स्थिति को क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो पहचानिए क्या होगा जब आप नज़दीक की वस्तुएँ देख पाएँगे। अब आपको ये सोचना है कि आप नज़दीक की वस्तुएँ देख पा रहे हैं, इसका मतलब है कि आप दूर की वस्तुएँ नहीं देख पा रहे हैं, तो क्या सही हो सकता है? तो निकट दृष्टि दोष में हमें दूर की वस्तुएँ नहीं दिखाई पड़ती हैं, निकट की वस्तुएँ दिखाई पड़ती हैं, तो सी ऑप्शन इसका सही है। मायोपिया रोग हो जाता है और कौन सा लेंस का चश्मा लगता है? अवतल लेंस का चश्मा लगता है मायोपिया में। हाइपर मायोपिया में कौन सा लेंस चश्मा लगता है? उत्तल लेंस का चश्मा लगता है दूरदृष्टि दोष में। ये प्रश्न मैंने आपको काफी बार कराए हैं और एग्जाम में आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि दूरदृष्टि में दूर की वस्तु दिखाई पड़ती है कि नजदीक की वस्तु दिखाई पड़ती है, तो उल्टा होता है, याद कर लीजिएगा। दूरदृष्टि दोष मतलब दूर की दृष्टि में कोई दोष है ही नहीं आपके, याद रखिएगा। और निकट की दृष्टि दोष में निकट में आपको कोई दोष नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बीस नंबर प्रश्न है, आपसे पूछा जा रहा है कि किसके द्वारा एसी को डीसी में परिवर्तित किया जाता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, मतलब कि अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में आपको बदलना है तो आप किसका प्रयोग करेंगे? प्रत्यावर्ती धारा को दृष्टि धारा में आपको परिवर्तित करना है। दो प्रकार की धाराएँ होती हैं, एसी और डीसी। इसका सही ऑप्शन आपका है रेक्टिफायर। रेक्टिफायर के द्वारा एसी को डीसी में बदलते हैं, बी ऑप्शन इसका सही है, याद रखिएगा। और डीसी को एसी में किसमें बदलते हैं बताइए आप लोग? डीसी को, डीसी धारा को एसी धारा में किस प्रकार परिवर्तित करते हैं, किसके द्वारा करते हैं? तो इन्वर्टर के द्वारा करते हैं, याद रखिएगा। आपका एसी से डीसी में रेक्टिफायर और डीसी से एसी में आपका इन्वर्टर का प्रयोग करते हैं। दोनों प्रश्न आपके एग्जाम में आएँगे। चलिए क्या है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। NaCl है, Na2C, Na2CO3 है, H2O है, HE है। बताइए क्या आपको भिन्न लग रहा है? यहाँ पर देखिए सभी तीनों के तीनों आपके यौगिक हैं, एक आपका क्या है परमाणु आपको दिया गया है, तो ये सही ऑप्शन आपका डी ऑप्शन सही है। देखकर ही आपको पता चल रहा होगा कि सभी यौगिक हैं और ये आपका जो है हमारा परमाणु के रूप में लिखा गया है। 22 नंबर प्रश्न है, दास वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, कुतुबुद्दीन ऐबक, महमूद गजनवी, मोहम्मद गोरी, रजिया सुल्तान। बहुत बार प्रश्न आया आपके पास ये दास वंश, इसे कहते हैं माम, मामलूक वंश भी कहते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। इसका सही ऑप्शन है आपका कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तेईस नंबर प्रश्न है, पानी से हाइड्रोजन को अलग करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताइए आप लोग क्या कहलाती है पानी से हाइड्रोजन को अलग करने की प्रक्रिया? इसका सही ऑप्शन है आपका ए ऑप्शन, विद्युत अपघटन कहलाती है। चलिए चौबीस नंबर प्रश्न है, भारत के पंद्रहवें प्रधानमंत्री का नाम आपको बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, पंद्रह भी बन चुके हैं, सोलहवें भी बन गए हैं। नरेंद्र मोदी जी हमारे हैं, पंद्रहवें भी थे आपके, सोलहवें भी हैं। दो लगातार इनका कार्यकाल स्टार्ट हो गया है। अभी 2019 में लोकसभा के चुनाव जीतने के कारण पुनः प्रधानमंत्री बन गए हैं, तो सोलहवें प्रधानमंत्री के रूप में भी ये कार्य आपके करेंगे, तो ए ऑप्शन सही है।
25 नंबर प्रश्न है आज का, पादप विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आप लोग बताने का प्रयास कीजिए। इसका सही ऑप्शन हमारा है पौधों का अध्ययन किया जाता है, बिल्कुल सिंपल सा है, पादप विज्ञान में पौधों का अध्ययन किया जाता है और जीव विज्ञान में प्राणियों का अध्ययन किया जाता है। 26 नंबर प्रश्न है, एक विंडोज की बोर्ड पर कौन सा बटन या की चल रहे प्रोग्राम के सहायता पृष्ठ या हेल्प पेज को कौन खोलता है? बताइए कौन सा फंक्शन की जो है हमारा वो हेल्प पेज खोलने में मदद करता है। चार ऑप्शन है, F one, F two, F F ten, F ग्यारह। आपकी बारह फंक्शन की होती है ना ऊपर की ओर, उनसे आप कोई भी कार्य कर सकते हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है हेल्प पेज खोलने के लिए कौन सी की है, तो ए नंबर हमारा एफ वन जो आपकी की होती है वो हेल्प पेज, हेल्प पेज की ओर जाएगी जब आप उसको दबा देंगे तो। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, भारतीय करेंसी नोटों के पीछे भाग पर कितनी आपकी भाषाएं मुद्रित होती हैं? बताइए। आपके नोट देखेंगे, आप अपने नोट के पीछे पलट कर देखिएगा, एक चौकोल खाना इस तरह का बना होगा, उसमें ढेर सारी भाषाओं से रुपया लिखा होगा। जैसे पाँच सौ रुपये है तो आपको असम में असमिया भाषा में, हिंदी भाषा में, हिंदी और इंग्लिश में जो आपका लिखा होता है वो आपका नोट के बाहर लिखा गया होता है। सत्रह भाषाओं का टोटल हम लोग यूज करते हैं, पंद्रह इस लाइन पे आपको लिखी होंगी, इसके अंदर सभी भाषाएं पंद्रह मिल जाएंगी और दो भाषाएं आपके एक इंग्लिश में एक आपकी हिंदी में, वो बाहर आपको दिखती हैं वो भाषाएं। तो सत्रह पंद्रह भाषाएं उस बॉक्स के अंदर हैं पीछे के भाग में, और टोटल हमारी सत्रह भाषाओं का यूज होता है। इसका सही हम ऑप्शन हमारा सी ऑप्शन है, क्योंकि सत्रह इसमें था ही नहीं। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, 2014 के एशियाई खेलों में, एशियन गेम्स में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली मुक्केबाज बताना है आपको। बताइए महिला मुक्केबाज बताइए कौन है। 2014 के एशियाई खेलों में आपके स्वर्ण पदक प्राप्त किया था, तो ऐसा आपके मैरी कॉम ही कर सकती हैं। उस समय इस समय लगातार वो अच्छा कर रही हैं, तो बी ऑप्शन इसका सही है। उनतीस नंबर प्रश्न है, फीफा विश्व स्तरीय रैंकिंग में 7 जनवरी 2016 लिखा गया, इसको परिवर्तित करके आप लोग 2019 कर लीजिएगा। अभी आपको लेटेस्ट रैंकिंग बताएंगे हम। जारी सूची में कौन सा स्थान रहा है? फीफा की जो रैंकिंग जारी हुई है उसमें शीर्ष स्थान पर किसका नाम है? फीफा आपका जो होता है फुटबॉल के क्षेत्र का एक गेम होता है, तो उसमें आपको बताना है कि सबसे अव्वल नंबर पर, फर्स्ट नंबर पर कौन सा देश है। यही चार ऑप्शन आपके लिए हैं, 2019 काट के कर लीजिएगा। अब आप लोग 2019 का बताना है आपको, याद रखिएगा। पहले नंबर पर बेल्जियम है, बेल्जियम आपको ऑप्शन में दिया गया 2016 में बेल्जियम, बेल्जियम था और अभी भी आपका बेल्जियम है, लगातार बेल्जियम आपका पहले नंबर पे है। दूसरे नंबर पे कौन है? फ्रांस है, याद रखिएगा। तीसरे नंबर पर ब्राजील है और चौथे नंबर पर आपका इंग्लैंड है। चलिए एक प्रश्न और, भारत की इस समय की फीफा रैंकिंग क्या है? काफी बार हमने चर्चा की आपसे, याद होनी चाहिए आपको। भारत की इस समय की फीफा रैंकिंग है 101वां स्थान है, याद रखिएगा 101 स्थान पर इस समय भारत है। पहले नंबर पर आपका बेल्जियम है। दोनों चीजें आपको याद रखनी है। सी ऑप्शन सही है। 2019 की बात कर रहे हैं आपसे।
तीस नंबर प्रश्न है, ऑडियो हेडफोन की पहले, सबसे पहली 1910 में किसके द्वारा बनाया गया था? पहली जोड़ी 1910 में किसके द्वारा बनाया गया था? ऑडियो हेडफोन, जिसे आप सुनते हैं गाने। तो इसका सही ऑप्शन है, याद कर लीजिएगा, बी ऑप्शन सही है, नॉर्थ लियन बॉल्डविन है, याद लग, याद कर लीजिएगा, पहली जोड़ी जो हमारी है इनकी, ये आपके 2010 में बनाया गया था आपका ऑडियो हेडफोन। इकतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग खाना पकाने के लिए किया जाता है? बताइए, किसका उपयोग आप खाना पकाने के लिए करते हैं? तो आप किसका प्रयोग करते हैं? एलपीजी का प्रयोग करते हैं। तो एलपीजी ढूंढिए कहां पर लिखा गया है, ये लिखा गया है लिक्विड लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस जिसे हम एलपीजी कहते हैं। तो याद रखिएगा आप लोग, ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होती है, ये आपका सी ऑप्शन सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बत्तीस नंबर प्रश्न, किस वर्ष में भारत ने पहली बार राष्ट्रमंडल खेल या फिर कॉमनवेल्थ गेम में अपनी मेजबानी की थी? बताइए, भारत में पहले राष्ट्रमंडल खेल कब हुए थे? 1990, 98, 2 या फिर आपका 2010 में कब हुए थे? इसका सही ऑप्शन है डी ऑप्शन, 2010 में आपके राष्ट्रमंडल खेल पहली बार भारत में हुए थे। पुराना डाटा भी आपसे पूछता है, सभी चीजों को आपको तैयार करते हुए आगे बढ़ना है। तैंतीस नंबर प्रश्न है, कीमोथेरेपी किस रोग के उपचार के लिए दी जाती है? बताइए, हृदय रोग, गुर्दे की विफलता, कैंसर, हेपेटाइटिस। कीमोथेरेपी जो हमारी है वो आपका कैंसर के लिए दी जाती है, याद रखिएगा कैंसर इसका सही ऑप्शन है। कीमोथेरेपी से आपका कैंसर का इलाज आपका किया जाता है। चौंतीस नंबर प्रश्न है, वर्तमान में प्रचलित भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसके द्वारा तैयार किया गया था? चलिए बताइए, किसके द्वारा भारतीय ध्वज का आपका डिजाइन तैयार किया गया था? सही ऑप्शन इसका है पिंगले वेंकैया के द्वारा किया गया था। याद रखिएगा, बहुत बार प्रश्न आया आपके एग्जाम में। आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को एक बार आप लोग लाइक अवश्य कीजिएगा। नए लोग हमारे जितने भी हैं चैनल को लीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। पैंतीस नंबर प्रश्न है, भारतीय मुद्रा नोटों की छपाई के लिए उपयोग की जाने वाली आपको सामग्री बतानी है। नोटों की छपाई के लिए कौन सी सामग्री का इस्तेमाल किया जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास में, चूज कीजिए इसको, थोड़ा सोचिए आप लोग। सही ऑप्शन इसका है बी ऑप्शन, कपास और कपास के लत्तों का प्रयोग करते हैं भारतीय मुद्रा की नोटों की छपाई के लिए। छत्तीस नंबर प्रश्न है, किस नदी को दक्षिण की गंग, दक्षिण दक्षिण गंगा नाम से जाना जाता है? चलिए बताइए, दक्षिण की गंगा या दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है? कावेरी, महानदी, गोदावरी, कृष्णा। इसमें थोड़ा ये कंफ्यूजन होता है, कहीं कहीं पर आपसे पूछा है, पूछता है दक्षिण भारत की गंगा और दक्षिण की गंगा, दो अलग अलग नदियों के नाम है। दक्षिण की गंगा कहते हैं, आप लोग देख लीजिए सी ऑप्शन है हमारा, गोदावरी को कहते हैं, और दक्षिण भारत की गंगा जो हमारी कहते हैं वो आपकी कावेरी नदी कहते हैं। इसका सही ऑप्शन आपका गोदावरी है, दक्षिण की गंगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दक्षिण भारत की गंगा हमारी कावेरी नदी है।
सैंतीस नंबर प्रश्न है, स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह को किस वर्ष फांसी दी गई थी? बताइए, किस वर्ष आपको भगत सिंह को फांसी दी गई थी? 1930, 31, 32, 33। तो इसका सही ऑप्शन आपका है बी ऑप्शन, सन 1931, 23 मार्च 1931 को इनको फांसी दी गई थी। अड़तीस नंबर प्रश्न है, अरुणाचल प्रदेश की आपसे राजधानी पूछी गई है। सिंपल प्रश्न भी आते हैं, काफी सिंपल देता है प्रश्न, तो लेवल मेंटेन करने के लिए सिंपल प्रश्न देता है। कुछ प्रश्न आपके कठिन आएंगे तो कुछ सरल, तो कुछ बहुत सरल आते हैं। इसका सही ऑप्शन आपका है, देख लीजिए आप लोग, सी ऑप्शन सही है। ईटानगर आपकी राजधानी किसकी है? अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है। याद रखिएगा, पूर्व के जितने भी आपके राज्य हैं ना, उनसे आपकी राजधानी काफ़ी बनेगी। तो पूर्व के राज्यों की राजधानी आप लोग याद कर लीजिएगा, गोवा की राजधानी याद कर लीजिएगा, पणजी होती, कुछ लोग भूल जाते हैं एग्जाम में, तो याद रखिएगा छोटी छोटी चीज़ों की आप लोग ध्यान रखा करिए ज़्यादातर। उनतालीस नंबर प्रश्न है, स्वतंत्र भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? बताइए। स्वतंत्र भारत मतलब कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद आपसे पूछा जा रहा है। चलिए बताइए कौन बनी है? इसका सही ऑप्शन है आपका बी ऑप्शन, इंदिरा गांधी बनी है। याद रखिएगा, दो तीन क्वेश्चन आप लोग ध्यान रखिएगा। जो हमारी पहली भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला आपकी अध्यक्ष बनी थी, आपकी एनी बेसेंट बनी थी। एनी बेसेंट जो आपकी बनी थी वो आपकी विदेशी थी। याद रखिएगा, आपसे अगर पहली पूछता है पहली भारतीय कौन बनी थी, तो पहली भारतीय आपकी कौन बनी थी? सरोजनी नायडू बनी थी। पहली भारतीय हमारी सरोजनी नायडू बनी थी। पहली राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला अध्यक्ष बनी थी एनी बेसेंट। जब भारतीय लगा देगा तो सरोजनी नायडू सही कर दिएगा। अब आपसे स्वतंत्र भारत की पूछ रहा है, मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस की बात की पूछ रहा है, तो इंदिरा गांधी सही कीजिएगा। चलिए उम्मीद करते हैं आप लोग इसको इस प्रकार के प्रश्नों को सही ढंग से सोचने का प्रयास करेंगे। 40 नंबर प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष विश्वविद्यालय का वैश्विक मुख्यालय कहां पर है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताइए। सही ऑप्शन है डी ऑप्शन, फ्रांस में है। याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष विश्वविद्यालय आपका वैश्विक मुख्यालय आपका फ्रांस में है। इकतालीस नंबर प्रश्न है, एमएस ऑफिस क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, दो तीन प्रश्न आपके कंप्यूटर से पूछे जाएंगे। तो हमारा प्रयास है जितने भी कंप्यूटर से क्वेश्चन मिल रहे हैं सारे आपको करा देते हैं। एमएस ऑफिस क्या है? एक सही ऑप्शन है बी ऑप्शन, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। याद रखिएगा आप लोग। बयालीस नंबर है, भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध विराम रेखा को नियंत्रण रेखा में कब परिवर्तित किया गया? बताइए। एलओसी में कब परिवर्तित किया गया? इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर। एलओसी मतलब होता है कि आपका फुल फॉर्म होता है line of control. LOC line of control होती है। पहले आपकी युद्ध विराम रेखा के नाम से जानी जाती थी, फिर आपका एलओसी के नाम से जानी जाती है। लगभग 780 किलोमीटर की आपकी एलओसी पड़ती है, मतलब कि उधर का क्षेत्र आपका पाकिस्तान का होगा, इधर का क्षेत्र आपका एलओसी से इधर का क्षेत्र हमारा भारत का होगा। सही ऑप्शन इसका हमारा बी ऑप्शन सही है। उन्नीस सौ बहत्तर में आपका ये किया गया था, एलओसी में परिवर्तित किया दिया गया था युद्ध विराम रेखा को।
तैंतालीस क्वेश्चन है हमारा, वायु प्रदूषण के संदर्भ में पीएम का तात्पर्य आपको बताना है। पीएम का फुल फॉर्म बताइए वायु प्रदूषण के संदर्भ में, आपके लिए नया क्वेश्चन हो सकता है। देख लीजिए इसका सही ऑप्शन सी ऑप्शन है, कणिकीय पदार्थ कहते हैं, पर्टिकुलेट मैटर कहते हैं। पीएम का फुल फॉर्म होता है वायु प्रदूषण का, ये आपका संदर्भित करता है। चवालीस नंबर प्रश्न है, शोर के किस स्तर के ऊपर शोर का ऊपर का शोर कान में दर्द और क्षति का कारण बन सकता है? बताइए, कान में दर्द और क्षति किस शोर के ऊपर होगी, किस डेसिबल के ऊपर? सही ऑप्शन है बी ऑप्शन है, लगभग 130 डेसिबल में आपके कान में दर्द होने लगेगा, क्षति होने लगेगा। इससे ज़्यादा अगर आपके डेसिबल बढ़ाया गया तो आप पागल हो सकते हैं, आपका कान का पर्दा फट सकता है। तो ये आपकी जो होती है मैक्सिमम लिमिट आपकी, यहाँ पर आपके कान में दर्द और क्षति हो सकती है 130 डेसिबल में आपका। 45 नंबर प्रश्न है, भूकंप आने का कारण क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको, चूज कीजिए भूकंप आने का क्या कारण है। सही ऑप्शन इसका है पृथ्वी की विवर्तनिक प्लेटों का, टेक्टोनिक प्लेटों की जो गति होती है, जो नीचे हमारी जो प्लेटें हैं आपकी भूतल में, वो आपस में जब टकराती हैं तभी आपका भूकंप आता है। तो ये हमारा डी ऑप्शन सही है। छियालीस नंबर प्रश्न है, बांग्लादेश के मोहम्मद यूनुस को उनके किस योगदान के लिए 2006 में नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया था? चलिए देखिए कहाँ कहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आपको पूरा का पूरा ऑलराउंडर बनना पड़ेगा, सब क्षेत्र आपको देखने पड़ेंगे। इसका सही ऑप्शन आपका है ए ऑप्शन सही है, आर्थिक सामाजिक विकास की दिशा में उनके प्रयासों के लिए बांग्लादेश के यूनिस मोहम्मद यूनुस को 2006 में नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया था। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? चलिए, याहू, बिंग, फ्लिपकार्ट, गीगा ब्लास्ट, क्या सर्च इंजन नहीं है? तो फ्लिपकार्ट में आप लोग कुछ सर्च नहीं करते हैं ना, तो फ्लिपकार्ट तो हमारा आपका सेलिंग वाला है, उसमें से आप सेलिंग के लिए कुछ भी खरीद सकते हैं। तो सर्च करने ढूँढने ढूँढने काम जितना भी आप पढ़ते लिखते हैं तो गूगल है आपका, तो याहू है, बिंग है, गीगा ब्लास्ट है, इन सभी चीज़ों में आप लोग करते हैं। अड़तालीस नंबर प्रश्न है, प्रसिद्ध कैंटन टावर किस देश में स्थित है? चीन, तुर्की, कुवैत, दुबई। बताइए कैंटन टावर किसके कौन से देश में है? इसका सही ऑप्शन आपका है चीन में। चीन में आपका कैंटन टावर है, याद रखिएगा। ये काफी फेमस फेमस इमारतें आपसे बस से पूछी जाएँगी। उनचास नंबर प्रश्न है, सांडों को वश में करने वाला जलकट्टू किस राज्य में प्रसिद्ध है? बताइए जलकट्टू कहाँ पर होता है ये खेल आपका? काफी आपका विवाद का विषय बन गया था, सुप्रीम कोर्ट में मैटर पूरा चला गया था जलकट्टू वाला, काफी चर्चा में रहा था। तमिलनाडु में होता है, सांडों से आपको वश में करना खेल है, जलकट्टू के नाम से जाना जाता है। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा, आज का 50 नंबर क्वेश्चन है, आप लोग को बताना है खगोलीय लीप वर्ष किसमें नापा जाता है। चार आपको दिए गए हैं, लीप वर्ष में, प्रकाश वर्ष में, मेगा किलोमीटर में या फिर नॉटिकल मील में। किसमें नापा जाता है खगोलीय आपकी दूरियाँ?
सही ऑप्शन इसका है, प्रकाश वर्ष में नापी जाती हैं, जो आपका सूर्य से आपका चंद्रमा के बीच की दूरी, चंद्रमा से पृथ्वी के बीच की दूरी, आपका पृथ्वी से लेकर के सूर्य के बीच की दूरी, ये सभी दूरियाँ बड़े बड़े आपका प्रकाश वर्षों में नापी जाती हैं। याद रखिएगा आप लोग, सही ऑप्शन हमारा है प्रकाश वर्ष। ये हमारी 50 प्रश्नों की सीरीज थी। आपको वीडियो कैसा लगा अवश्य आप लोग जवाब दीजिएगा। काफ़ी प्रश्न इसमें आपको काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन मिले होंगे, क्योंकि आपको 2016 का NTPC पेपर हमने आपको कराया हुआ है। आप इसमें से कितने क्वेश्चन सही कर पाए? जितने भी हमारे अच्छे स्टूडेंट हैं, कम से कम आप लोग 35 से 40 प्रश्न में सही कर सकते थे। वैसे मैं अपनी हर सीरीज में 30 से 35 के लिए करता हूं, लेकिन ये सीरीज आपके लिए काफ़ी सरल थी, आप लोग इसमें से 30 से 40 अवश्य कर सकते थे। चलिए बताइएगा आप लोग कमेंट बॉक्स में। वीडियो के लास्ट में आपसे दो क्वेश्चन पूछते हैं, चलिए उनकी भी आपसे चर्चा कर लेते हैं। पहला प्रश्न है, सोलर जिस प्रकार से सूर्य से संबंधित है उसी प्रकार से ल्यूनर किससे संबंधित है? ल्यूनाटिक, ग्रह, चंद्रमा, तारा। चलिए ये प्रश्न आप लोग कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो जब आपका NTPC के ये वाला आएगा तो उसमें चर्चा कर लेंगे, या आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देख सकते हैं, ल्यूनर किस प्रकार संबंधित है। चलिए एक और क्वेश्चन आपसे पूछते हैं। दूसरा प्रश्न है आप लोग के लिए, श्रवण बेल गोला कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है, उड़ीसा, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक। कहाँ पर स्थित है श्रवण वेल गोला? वेल गोला कहाँ पर स्थित है? और ये भी आप लोग बताइएगा कि ये किससे संबंधित है? आपका श्रवण बेल गोला किससे संबंधित है? कोई आपके महापुरुष रहे होंगे तो किससे संबंधित है, आपका किसका क्षेत्र रहा है? तो ये दो क्वेश्चन आपसे पूछे हमने, उम्मीद करते हैं आप लोग इनको बता ले जाएंगे। ये नहीं बता पाएंगे तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में फिर से आपके मिलते हैं शाम को चार बजे। हम आपको नए नए प्रकार के पेपर करा रहे हैं, रिजनिंग करा रहे हैं, जीएस करा रहे हैं, एलपी का भी करा रहे हैं, कांस्टेबल का भी करा रहे हैं, और सब सारे पेपर GROUP D के पेपर भी करा रहे हैं। तो सब कुछ हम आपको करा रहे हैं, ऐसा ना हो कि हम आपको एक ही में लगाए रहेंगे, हम आपको लगातार सभी पेपर को आपको मिक्स कराएंगे ताकि आप लोग भी ज़्यादातर प्रश्न आपके सामने नए आए। लेकिन हमारे पास काफ़ी प्रश्न आते हैं कि आप NTPC का कराइए, तो NTPC आप लोग का 2016 में हुआ था, तो ध्यान रखिएगा 2016 से लेकर के 2019 में काफ़ी परिवर्तन हो गया है, तो वो चीज़ों का आप लोग ध्यान रखिएगा कि आप 2016 का ना पेपर लगाते रह जाए, अभी के पेपरों को देखना आपके लिए काफ़ी आवश्यक है। तो वीडियो में किसी प्रश्न में आपको डाउट लगता है तो आप लोग बता सकते हैं, हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा कर लेंगे। और नए मित्र जितने हमारे हमारे हों वो क्या करिए, चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, लाल रंग की बटन आपको दिख रही होगी उसको दबा दीजिएगा सब्सक्राइब। और पुराने मित्र नए मित्र दोनों लोग मिलकर के वीडियो को लाइक कर दीजिएगा यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। चलिए बाय बाय, आप लोग आप लोग सभी को धन्यवाद आप सभी का।